नमस्कार मित्रों, जय सिया राम। मित्रों, आप सभी का मेरे YouTube चैनल विराट ज्योतिष चिंतन में हार्दिक स्वागत है। मित्रों, आज के मेरे इस वीडियो का विषय है विवाह में देरी के कारण और उसके निवारण। मित्रों, आजकल सबसे ज़्यादा जो प्रश्न पूछे जाते हैं वह विवाह और करियर को लेकर पूछे जाते हैं। ऐसा मेरा व्यक्तिगत अनुभव है जिसमें विवाह से संबंधित समस्याओं को लेकर लोग कुछ ज़्यादा प्रश्न पूछते हैं। एक तो विवाह में विलंब होने की समस्या, दूसरे विवाह हो जाने के बाद वैवाहिक जीवन के संचालन में तमाम तरह की दिक्कतों के संबंध में भी लोग प्रश्न पूछते हैं। और आज मेरी चर्चा का विषय है विवाह में आखिर इतनी देरी क्यों हो जाती है। मैं देखता हूँ कि लोग ज़्यादातर तीस वर्ष के बाद, बल्कि पैंतीस छत्तीस वर्ष की आयु में विवाह करते हैं। और ऐसा नहीं कि माता-पिता प्रयास नहीं करते विवाह के लिए, अथक प्रयासों के बावजूद भी विवाह नहीं होता। लड़की की कुंडली में गुरु और मंगल विवाह के लिए दो महत्वपूर्ण ग्रह होते हैं, तो लड़के की कुंडली में गुरु और शुक्र। और यदि कारक ग्रह कमजोर हुए तो विवाह में सिर्फ देरी होती है, बल्कि विवाह के बाद भी वैवाहिक सुख नहीं मिल पाता। हालाँकि विवाह में देरी के लिए अन्य भी कई कारण होते हैं, अन्य भी कई कारण होते हैं, उन पर भी हम चर्चा करेंगे। आज एक कुंडली मैंने देखी, लड़की की कुंडली थी मिथुन लग्न की, लग्नेश सूर्य के साथ बारहवें भाव में, यानी सूर्य और बुध बारहवें भाव में, सप्तमेश गुरु छठे भाव में और उस पर मंगल व शनि की दृष्टि, चंद्रमा व शुक्र केतु से पीड़ित और शनि की भी उन पर दृष्टि। अब ऐसे में वैवाहिक समस्या उत्पन्न होना स्वाभाविक होता है। विवाह से संबंधित भाव मित्रों मुख्य रूप से सप्तम ही होता है, सेवेंथ हाउस, ये कारक भाव होता है। लेकिन साथ साथ लग्न, द्वितीय, चतुर्थ, अष्टम और द्वादश भाव भी देखने चाहिए। इन पर यदि पाप प्रभाव हैं तो फिर विवाह में विलंब अवश्य होगा।
दूसरी बात, विवाह कारक शुक्र यदि कमज़ोर है, पाप प्रभाव में है तो भी लड़के की कुंडली में अगर ऐसा है तो फिर विवाह में विलंब होगा। क्योंकि मैंने ऊपर ही बताया कि विवाह कारक ग्रह और शुक्र तो पत्नी कारक भी होता है, अगर वह कमज़ोर हो गया, कारक यदि कमज़ोर हुआ तो फिर विवाह में दिक्कतें अवश्य आएँगी। चंद्रमा पर शनि का प्रभाव भी विवाह में देरी का एक प्रमुख कारण है। ऊपर जो मैंने एक कुंडली आपको बताई थी तो वहाँ भी शुक्र और चंद्रमा न सिर्फ़ केतु के साथ बैठे हैं, बल्कि शनि की भी दृष्टि उस पर है और उस शनि को मंगल पूर्ण दृष्टि से देख भी रहा है। तो ये एक बहुत बड़ी नेगेटिविटी है। इसके अलावा मित्रों, जन्मांग में वक्री ग्रह भी विलंब से विवाह करवाते हैं। अगर ग्रह मोर देन टू प्लैनेट्स वक्री हैं तो फिर विवाह विलंब से होगा। शनि का यदि सप्तम व सप्तमेश से संबंध बन रहा है तो भी विवाह देर से होता है, क्योंकि शनि विलंब के कारक हैं, विलंब से हर चीज़ करवाते हैं और सप्तम से उनका संबंध विवाह में देरी उत्पन्न करता है। शनि का सप्तम भाव में होना भी देर से विवाह करवाता है। इसके अलावा सप्तम भाव, सेवेंथ हाउस, जो कि मुख्य कारक भाव होता है विवाह का, यदि वह पाप कर्तरी में है तो फिर निश्चित रूप से विवाह में विलंब होगा। सूर्य, मंगल, राहु व केतु भी जब सेवेंथ हाउस में होते हैं शनि के अलावा तो भी व्यवधान के कारण विवाह में विलंब हो जाता है। इसके अलावा मित्रों, मांगलिक होना भी अक्सर विवाह में देरी का एक प्रमुख कारण बनता है। अगर मंगल अकारक है, यानी मंगल एक, चार, सात, आठ, बारह भावों में अकारक होकर के बैठे हैं तो फिर विवाह में अड़चने उलझने आएँगी और विवाह विलंब से होगा। कुंडली में यदि बुध और शुक्र अस्त हैं तो भी जातक में खुद ही विवाह करने की इच्छा नहीं होती और विवाह में विलंब होता है। विवाह में देरी का विचार मित्रों, लग्न कुंडली के साथ साथ चंद्रमा कुंड की कुंडली यानी चंद्र कुंडली से भी करना चाहिए। इसके साथ साथ नववांश कुंडली को भी बड़े ध्यान से देखना चाहिए। कुंडली में अगर छः आठ बारह के स्वामी, त्रिक भाव के स्वामी सप्तम में हो, किसी शुभ ग्रह की दृष्टि सप्तम व सप्तमेश पर न हो तो भी विवाह में विलंब होगा। अब बात करेंगे कि विवाह में विलंब तो है, लेकिन इसके उपाय क्या हो सकते हैं? तो पहली बात तो विघ्न विनाशक श्री गणेश जी ही इसका इसका एक सबसे बड़ा उपाय होते हैं, क्योंकि वे विघ्न विनाशक हैं। इसलिए इनकी श्रद्धा भक्ति के साथ नियमित पूजा करें, विवाह में आ रहे अवरोध दूर होंगे। जो ग्रह विवाह में बाधा उत्पन्न कर रहे हैं तो उनका उपाय भी करवाना चाहिए, यानी शांति करवा लेनी चाहिए उन ग्रहों की। इसके अलावा पारद शिवलिंग की पूजा करने से विवाह में आ रहे अवरोध दूर होते हैं। और माँ गौरी जी की पूजा, माँ पार्वती की पूजा बहुत सटीक उपाय है विवाह में आ रहे अवरोधों को दूर करने का और शीघ्र विवाह का। देवगुरु बृहस्पति की पूजा आराधना विवाह की बाधाएँ दूर करने में बड़ी सहायक होती है। इसलिए गुरु को प्रसन्न करें, गुरुवार को गुरु का पूजन करें, व्रत करें, पीले पदार्थों का सेवन करें। लेकिन मैं कहूँगा, मेरी राय है कि पहले ज्योतिषी को कुंडली अवश्य दिखा लें, क्योंकि तभी विवाह में आ रही बाधा का कारण मालूम होगा और उसका सटीक निवारण भी तभी संभव हो पाएगा। जैसे शनि के कारण अगर विलंब हो रहा है तो उसका उपाय यह भी हो सकता है कि शिवलिंग पर काले तिल और थोड़ा सा सरसों का तेल चढ़ाएँ। चढ़ाना शुरू करें तो अवरोध दूर होंगे। राहु के कारण अगर विलंब हो रहा है तो फिर बहते जल में नारियल बहा दें, भैरव जी को प्रसन्न करें। मांगलिक दोष के कारण अगर दिक्कत आ रही हो तो श्री हनुमान जी की आराधना करें, पूजा करें मंगलवार को और व्रत रखना शुरू करें। तो मित्रों, ये कुछ संक्षेप में मैंने अपने विचार रखे। आशा है आपके ज्ञान में वृद्धि होगी और इसी के साथ अपनी वाणी को विराम दूँगा। मिलेंगे अगले वीडियो में फिर किसी नए विषय के साथ। तब तक जय सिया राम, नमस्कार।